आज मैं आप सभी के लिए लेकर आई हूँ लाल मिर्ची के अचार की रेसिपी, जिसको बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है। सभी को अचार बनाना बहुत ज़्यादा मुश्किल काम लगता है, लेकिन अचार बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान काम है। बहुत ही आसानी से बन करके तैयार हो जाता है। और आज मैं आप सभी के साथ ऐसे टिप्स और ट्रिक्स शेयर करूँगी जिससे कि ये अचार आप सालों साल भी स्टोर करके रख सकते हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है। लाल मिर्ची का अचार अगर आप मार्केट से लेने जाएंगे तो इतने आसानी से नहीं मिलता है, क्योंकि ये जो लाल मिर्ची होती है सर्दियों में आती है, बहुत ही आसानी से मिल जाती है। तो जब भी आप मिर्ची ख़रीदने जाएं तो इस तरह की आपको मोटी वाली मिर्ची लेनी है और इसको हमें पहले अच्छे से वॉश कर लेना है। वॉश करने के बाद इसको हमें अच्छे से पोंछ करके धूप में इसको एक से दो घंटे के लिए रख देना है, ताकि जो इसके ऊपर का मॉइस्चर है वो ना रहे। अगर मिर्ची में हल्का सा भी मॉइस्चर रह गया तो हमारा जो अचार है वो लंबे समय तक नहीं चलेगा, जल्दी ख़राब हो जाएगा। तो इस बात का आपको यहाँ पर ध्यान रखना है, अच्छे से इसको पोंछ लेना है। पोंछने के बाद अब हमें यहाँ पर इस तरह से इसके जो पीछे के डंठल हैं उनको हमें अलग कर लेना है। आप चाहें तो यहाँ पर पीछे से इसको कट भी कर सकते हैं नाइफ़ की मदद से, लेकिन मैं यहाँ पर जो इसके बीज है उनको नहीं निकालूंगी। अगर आपको बीज निकालने हैं तो आप पीछे से इसके डंठल को चाकू से काट सकते हैं, नाइफ़ से इसकी कटिंग कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर डंठल को इस तरह से अलग कर लिया है। मैंने यहाँ पर ढाई सौ ग्राम मिर्ची ली है, आपको जितनी बनानी हो आप उसी हिसाब से यहाँ पर ले सकते हैं। डंठल को अलग करने के बाद अब हमें यहाँ पर लेना है नाइफ़। नाइफ़ की मदद से इस तरह से हमें बीच में इसको कट कर लेना है। इसको इस तरह से चीरा लगा करके हमें छोड़ देना है। तो सारी मिर्ची को हम इसी तरह से चीरा लगा करके तैयार कर लेंगे। अगर आप यहाँ पर ज़्यादा मिर्ची खाना पसंद नहीं करते हैं तो आप यहाँ पर जो मिर्ची के बीज हैं उसको आप निकाल सकते हैं। वैसे जो मोटी वाली मिर्ची होती है ये ज़्यादा स्पाइसी नहीं होती है। अगर आप बीज रखेंगे तो इससे जो टेस्ट है मिर्ची का बहुत ही ज़्यादा अच्छा आएगा। तो आप दोनों तरीके से यहाँ पर इसको बना करके तैयार कर सकते हैं, जैसे भी आपको अच्छा लगे। लाल मिर्ची का अचार हो या फिर किसी भी तरह का अचार हो, वो हमारे खाने के टेस्ट को बहुत ही ज़्यादा बढ़ा देता है। और ख़ास तौर से जो लाल मिर्ची का अचार होता है ये बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बन कर के तैयार होता है। और यहाँ पर अगर आप इस तरीके से इस अचार को बना करके तैयार करेंगे तो बहुत ही स्वादिष्ट हमारा अचार बन कर के तैयार होगा। तो चलिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं आपको याद दिला देती हूँ, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe करें। अगर आज की रेसिपी आपको पसंद आती है तो अपने सभी दोस्तों में, रिश्तेदारों में शेयर करना ना भूलें। एक लाइक का बटन है आपसे ज़रूर प्रेस करें और अपना प्यारा सा कमेंट करना ना भूलें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। इससे जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँगी उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच जाएगी।
तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने सारी मिर्ची में चीरा लगा करके तैयार कर लिया है। अब हमें गैस पर एक पैन को चढ़ा देना है और हमें यहाँ पर डालना है सौ ग्राम के करीब सरसों का तेल। सरसों के तेल को हमें यहाँ पर अच्छे से खौला लेना है जब तक इसको उबालना है, जब तक कि इसके अंदर से धुआँ ना निकल जाए। और उसके बाद हमें इसको ठंडा होने के लिए रख देना है। जब तक हमारा तेल अच्छे से गर्म हो रहा है तब तक हम यहाँ पर मसाला तैयार कर लेते हैं। तो वापस से हमें दूसरा पैन गैस पर चढ़ा देना है। कुछ मसाले हमें यहाँ पर साबुत लेने हैं। तो तीन चम्मच के करीब मैंने यहाँ पर ली है सौंफ। तो साबुत हमें यहाँ पर सौंफ डालनी है और एक चम्मच हम यहाँ पर लेंगे साबुत मेथी दाना। अगर आपके पास ये मसाले पिसे हुए रखे हैं तो आप पिसे हुए मसाले भी डाल सकते हैं। अगर आप इस तरह से थोड़ा सा इसको रोस्ट करके डालेंगे तो जो अचार है वो लंबे समय तक चलेगा और बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। दो चम्मच हमें यहाँ पर डाल देनी है राई और आधी छोटी चम्मच हम यहाँ पर डालेंगे अजवाइन और एक चम्मच हमें यहाँ पर डाल देना है जीरा। अब हमें यहाँ पर ऐड करनी है पीली वाली सरसों। अगर आपके पास हो तो आप डाल सकते हैं, अगर आपके पास नहीं है तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। इससे जो टेस्ट है अचार का बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। तो अगर है तो आप डालें, नहीं है तो स्किप भी कर सकते हैं। तो सारे मसाले हमने यहाँ पर डाल दिए हैं और सारे मसालों को हम अच्छे से इसको भून लेंगे। तो गैस की फ्लेम हमें यहाँ पर लो रखनी है। अगर आप हाई रखेंगे तो जो मसाले हैं वो नीचे से जल जाएंगे और जो अचार का टेस्ट है वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं आएगा। तो इस बात का आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। बिल्कुल लो कर देनी है इस टाइम पर हमें गैस की फ्लेम और लो फ्लेम पर हमें यहाँ पर अच्छे से सारे मसालों को भून लेना है। तो दो मिनट के लिए हमें यहाँ पर इनको रोस्ट करना है। तो मसाले बिल्कुल अच्छे से भून करके तैयार हो चुके हैं और उसको हल्का सा हमें ठंडा कर लेना है। और मसाले जब ठंडा हो जाएगा तब हमें यहाँ पर इसको ग्राइंडिंग जार में डालना है और इसको हमें दरदरा सा पीस करके तैयार कर लेना है। तो देख सकते हैं आप, ज़्यादा बिल्कुल बारीक पाउडर हमने यहाँ पर नहीं बनाया है, दरदरा हमने यहाँ पर इसको पीस करके तैयार किया है। कुछ मसाले अब हम यहाँ पर बाद में ऐड करेंगे। तो इसको हमें यहाँ पर एक प्लेट में निकाल करके रख लेना है। अब हमें यहाँ पर बाकी के मसालों को ऐड करना है। तो मैं यहाँ पर डेढ़ चम्मच नमक डाल रही हूँ। नमक आप यहाँ पर अपने टेस्ट के अनुसार डाल सकते हैं। अब हमें यहाँ पर ऐड करना है आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी छोटी चम्मच हमें यहाँ पर ऐड करना है लाल मिर्ची पाउडर और दो चम्मच हम यहाँ पर डालेंगे धनिया पाउडर। तो मैंने यहाँ पर धनिया पिसा हुआ लिया है। अगर आपके पास साबुत है तो साबुत धनिया को आप उसके साथ भून करके भी डाल सकते हैं। एक चम्मच हमें यहाँ पर डाल देना है आमचूर पाउडर और सारे मसाले हमने यहाँ पर डाल दिए हैं। लास्ट में हम यहाँ पर डालेंगे थोड़ी सी हींग। हींग यहाँ पर आप चाहें तो डालें, वरना तो स्किप भी कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर डाली है और सारे मसाले हमने यहाँ पर डाल दिए हैं। सारे मसालों को हम यहाँ पर अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद अब हमें यहाँ पर ऐड करना है सरसों का तेल। जो हमने उबाल करके रखा था उसी में से हम यहाँ पर सरसों का तेल डालेंगे। इस तरह से अगर आप यहाँ पर तेल डालेंगे तो इससे जो आपका अचार है लंबे समय तक बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। तो इस तरीके से आप ज़रूर से डालें।
तेल को डालने के बाद अब हमें इस तरह से अच्छे से मिक्स कर देना है ताकि जो तेल अच्छे से मसाले के अंदर मिक्स हो जाएगा। एक चम्मच और तेल हमें यहाँ पर डालना है क्योंकि यहाँ पर तेल जो है थोड़ा सा कम लग रहा है तो हमें थोड़ा सा तेल और डाल देना है और इस तरह से अच्छे से मिक्स कर देना है। इस तरह से एक फ़ायदा और होगा कि जो हम मसाला मिर्ची के अंदर भरेंगे बहुत ही आसानी से भर जाएगा, तो अच्छी बाइंडिंग आएगी यहाँ पर। तो मसाले को हमने अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब हमें यहाँ पर मिर्ची लेनी है और इस तरह से सारी मिर्ची को हमें फील कर देना है। तो इस तरह से हमें मसाला लेना है और सारा मसाला हमें यहाँ पर मिर्ची के अंदर फील कर देना है अच्छे से। तो इसी तरह से बाकी की सारी मिर्ची को भी हम तैयार कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने सारी मिर्ची को तैयार कर लिया है, अच्छे से हमने यहाँ पर इसको फील कर लिया है। अब हमें यहाँ पर लेना है कोई भी कांच का जार। जब भी आप कोई भी अचार डालें तो उसको कांच के जार में ज़रूर डालें। कांच की बोतल हमें यहाँ पर लेनी है या फिर आप दालचीनी के बर्तन को ले सकते हैं। तो जो हमने यहाँ पर तेल रखा था बचा करके, उसमें अभी हमें यहाँ पर कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर डालना है। इससे जो कलर है बहुत ही ज़्यादा अच्छा आएगा। तो हमने लास्ट में इसलिए डाला है तेल के अंदर क्योंकि जो है कलर बहुत ही प्यारा आएगा इस तरह से अगर आप डालेंगे। अगर आप मसाले के अंदर डाल देंगे तो उससे जो है कलर बाद में अच्छा नहीं आएगा। तो कलर के लिए हम यहाँ पर कश्मीरी लाल मिर्ची यूज़ कर रहे हैं। आप चाहे तो इसको स्किप भी कर सकते हैं। और लास्ट में हमने यहाँ पर डाली है एक चम्मच के करीब कलौंजी। कलौंजी यहाँ पर मैंने लास्ट में इसलिए डाली है क्योंकि इसका जो टेस्ट होता है वो हल्का सा कड़वा हो जाता है। अगर आप इस तरह से डालेंगे लास्ट में तो ये हमारी जो मिर्ची है वो बिल्कुल भी कड़वी नहीं बन करके तैयार होगी। तो इस तरह से आप इसको लास्ट में डालें। तो इस तरह से हमें सारी मिर्ची को एक कांच के जार में डाल देना है और सारी मिर्ची को डालने के बाद हमें यहाँ पर जो तेल हमने तैयार किया है उसको ऊपर से डाल देना है। इस तरह से अगर आप अचार बनाएंगे तो आपका अचार बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन करके तैयार होगा। और आप इसको तीन से चार दिन के लिए धूप में रख दें। धूप में रखने से बहुत ही जल्दी से अचार बन करके तैयार हो जाएगा। तो अब हमें यहाँ पर सारे तेल को डाल देना है। और एक और तरीका मैं यहाँ पर आपको बताऊंगी जिससे कि आपका अचार लंबे समय तक चलेगा और बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। जब आप तेल डाल देंगे तो उसके बाद आपको यहाँ पर एक चम्मच सिरका डाल देना है। वाइट वाला जो विनेगर होता है वो आपको डाल देना है। सिरके से जो हमारा अचार है लंबे समय तक चलता है और बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है। तो मैंने यहाँ पर नहीं डाला है क्योंकि मैंने यहाँ पर बहुत ही कम अचार डाला है, तो ये दस पंद्रह दिन में ख़त्म हो जाएगा। अगर आपको साल भर के लिए स्टोर करके रखना है तो आप यहाँ पर सिरका डाल सकते हैं, उससे हमारा जो अचार है साल भर के लिए बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। तो अब हमें यहाँ पर तेल को डालने के बाद इस तरह से अच्छे से इसको शेक कर देना है ताकि जो तेल है वो मिर्ची के अंदर अच्छे से मिक्स हो जाए। तो हमने यहाँ पर अच्छे से शेक कर दिया है और इसको आपको धूप में रख देना है तीन से चार दिन के लिए। तो लीजिए तैयार है लाल मिर्ची का बहुत ही स्वादिष्ट अचार। तो आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा और बिल्कुल परफेक्ट आपका अचार बन करके तैयार होगा। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।